बच्चों, आज हम चैप्टर थ्री अपनी वस्तु रीड कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं। आइए हम चैप्टर रीड करते हैं। एक महात्मा जी कहीं जा रहे थे। मार्ग में उन्होंने एक स्थान पर दो व्यक्तियों को ऊँची आवाज़ में बोलते सुना। दोनों ही हाथों में लठ लिए एक दूसरे के प्राण लेने को उद्यत दिखाई देते हैं। एक कहता है कि यह भूमि मेरी है और मैं इसका स्वामी हूँ, जबकि दूसरा उस भूमि को अपनी बतला रहा था। उस भूमि पर अपना अपना स्वामित्व जतलाने के लिए दोनों ही क्रोध से लाल पीले हो रहे थे, अपने अपने पक्ष में दलीलें दे रहे थे। स्वामित्व यानी अधिकार, यानी वह उस भूमि पर अपना अपना अधिकार जता रहे थे कि यह भूमि मेरी है, यह भूमि मेरी है, और बहुत अधिक क्रोधित हो रहे थे। तो जो महात्मा जी जा रहे थे वे उन्हें देख रहे थे।
महात्मा जी मार्ग में क्या देख रहे थे? महात्मा जी मार्ग में दो व्यक्तियों को ऊँची आवाज़ में बोलते हुए सुन रहे थे। दोनों व्यक्ति क्या कर रहे थे? दोनों व्यक्ति आपस में झगड़ा कर रहे थे। दोनों व्यक्ति अपने अपने पक्ष में क्या दलीलें दे रहे थे? दोनों भाई भूमि पर अपना अधिकार बता रहे थे। उपयुक्त गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक क्या है? दो व्यक्तियों का झगड़ा। आइए अब आगे चैप्टर रीड करते हैं। संत महात्मा तो स्वभाव से ही दयालु और परोपकारी होते हैं। परोपकारी यानी दूसरों का भला करने वाले, सदैव सबका भला ही चाहते हैं। उन्होंने मन ही मन विचार किया कि ये दोनों लड़ाई झगड़ा करके व्यर्थ ही अपने प्राण गंवाने पर तुले हुए हैं, अतएव इन्हें समझा बुझाकर शांत करने का और इनका आपस में समझौता कराने का प्रयास करना चाहिए। क्या सोचा उन्होंने कि इनका मैं झगड़ा खत्म करा दूँ और इनका समझौता करा दूँ, यानी इन दोनों को पहले जैसे प्यार से रहना सिखा दूँ। यह सोचकर वे उनके निकट गए और उन्हें संबोधित करते हुए बोले, हे भद्र पुरुषों, क्या बोले, हे सज्जन, तुम दोनों कौन हो और आपस में झगड़ा क्यों कर रहे हो?
महात्मा का स्वभाव कैसा होता है? महात्माओं का स्वभाव दयालु और परोपकारी होता है। महात्मा जी ने मन में क्या विचार किया? महात्मा जी ने सोचा कि इन दोनों का झगड़ा समाप्त कराना चाहिए। दोनों व्यक्तियों से महात्मा जी ने क्या कहा? महात्मा जी ने कहा, हे सज्जनों, आप कौन हो और आपस में झगड़ा क्यों कर रहे हो? समझौता का समानार्थक शब्द क्या होता है? समझौता का समानार्थक शब्द होता है सुलह।
महात्मा जी को देखकर उनमें से एक व्यक्ति बोला, महात्मन, हम दोनों भाई हैं। हमारे पिता ने मरते समय अपनी संपत्ति का जो बंटवारा किया था, उसके अनुसार इस भूमि का मालिक मैं हूँ। फिर भी यह व्यर्थ ही मुझसे झगड़ा कर रहा है। दूसरा व्यक्ति तत्काल चिल्ला उठा, महाराज, यह बिल्कुल झूठ बोल रहा है। यह भूमि इसके भाग में नहीं है, बल्कि मेरे भाग में आती है। इसलिए इसका इसलिए इसका असली मालिक मैं हूँ। यह झूठ मूठ ही इसे अपनी बतलाकर और मुझे डरा धमकाकर इसे हड़पना चाहता है। उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक लिखिए। संपत्ति संपत्ति का बंटवारा। महात्मा ने एक व्यक्ति से क्या कहा? व्यक्ति से कहा, महात्मन, हम दोनों भाई हैं। हमारे पिता ने मरते समय अपनी संपत्ति का बंटवारा किया था। उसके अनुसार इस भूमि का मालिक मैं हूँ। फिर भी यह व्यर्थ ही झगड़ा करता है। दूसरे व्यक्ति ने महात्मा को क्या समझाया? दूसरे भाई ने महात्मा को समझाया, महाराज, यह झूठ बोल रहा है, ज़मीन मेरे हिस्से में आती है। यह मुझे डरा धमकाकर इसे हड़पना चाहता है। हड़पना शब्द का आशय स्पष्ट कीजिए। हड़पना शब्द से आशय यह है कि बल प्रयोग से डरा धमकाकर किसी वस्तु या संपत्ति पर अधिकार जमा लेना। आइए आगे चैप्टर रीड करते हैं। महात्मा जी ने शांत भाव से फरमाया, तुम दोनों ही इस भूमि को अपना कहते हो और अपने अपने पक्ष में दलीलें देते हो। ऐसे तो इसका निर्णय कभी नहीं होगा, इसलिए अच्छा यही रहेगा कि जिस भूमि के लिए तुम दोनों मरने मारने पर उतारू हो रहे हो, उससे ही यह बात पूछ ली जाए कि उसका मालिक तुम दोनों में से कौन है। वह स्वयं ही यह बात बता देगी, उसका निर्णय कर लेगी, यही फैसला सुना देगी कि जो ये भूमि है यही बता देगी कि इसका असली मालिक कौन है जिसके लिए तुम झगड़ रहे हो। कुछ पल तक दोनों महात्मा जी के मुख की ओर ताकते रहे, फिर बोले, परंतु यह कैसे संभव है? भूमि भी कभी बोलती है? महात्मा जी ने उत्तर दिया, हाँ अवश्य बोलती है, परंतु उसकी आवाज तुम लोग नहीं सुन सकते। किंतु यह बताओ कि भूमि जो निर्णय देगी, क्या तुम दोनों उसको मानोगे? ये तुम्हारे लिए मान्य होगा? तो दोनों भाई तैयार हो जाते हैं। महात्मा जी ने क्या उपाय सुझाया? महात्मा जी ने कहा, भूमि से ही पूछ लेते हैं कि इसका असली मालिक कौन है। दोनों भाई किसको देखने लगे? दोनों भाई महात्मा जी की ओर देखने लगे। भूमि की आवाज को कौन सुन सकता था? भूमि की आवाज को महात्मा जी सुन सकते थे। उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक भूमि की आवाज। आइए आगे चैप्टर रीड करते हैं।
दोनों भाई इस बात पर राजी हो गए। तब महात्मा जी बोले, मुझे बहुत जोरों से भूख लगी है, पहले मुझे भोजन कराओ। वे बोले, भूमि का निर्णय हो जाएगा, फिर आपको डटकर खाना खिलाएँगे। दोनों भाइयों ने क्या कहा? क्या कहा दोनों भाइयों ने? कि पहले आप भूमि का निर्णय कर दीजिए, फिर आपको अच्छे से भरपेट खाना खिलाएँगे। महात्मा जी ने कहा, भूमि का निर्णय तो हो ही जाएगा, वह कहीं भागी थोड़ी जा रही है। पहले भोजन हो जाए ताकि मन और मस्तिष्क जो मेरा दिमाग है वह कुछ ठिकाने आ जाए, इसलिए तुम दोनों अपने घर से भोजन ले आओ, तब तक हम यहीं बैठते हैं। यह कहकर महात्मा जी एक पेड़ के नीचे छाया में बैठ गए। दोनों भाई किसकी बात पर राजी हो गए? दोनों भाई महात्मा जी की बात पर राजी हो गए। किसको जोरों की भूख लगी थी? महात्मा जी को जोरों की भूख लगी थी। महात्मा कहाँ बैठ गए? पेड़ की छाया में बैठ गए। उपयुक्त गद्यांश किस पाठ से लिया गया है? अपनी वस्तु। आइए हम आगे चैप्टर रीड करते हैं। दोनों भाई घर गए और अपने अपने घर से भोजन बनवाकर ले आए। महात्मा जी ने उन दोनों को बैठ जाने को कहा। तत्पश्चात उन्होंने भोजन के तीन भाग किए और दोनों भाइयों को भोजन करने का आदेश देकर स्वयं भी भोजन करने लगे। इस प्रकार ऊपर की सब बातचीत तथा भोजनादि में लगभग दो घंटे लग गए। महात्मा जी इस बात महात्मा जी की इस समस्त कार्यवाही का उद्देश्य केवल यह था कि दोनों का क्रोध कुछ कम हो जाए, क्योंकि जब उन्हें कहा खाना लेकर आओ तो वे घर जाकर खाना बनवा कर लाए, खाए, तो धीरे धीरे उनका क्रोध जो था, गुस्सा था, वह कम हो गया, ताकि उन्हें समझाया बुझाया जा सके, यानी जो भी कुछ महात्मा जी कहे वह उनकी समझ में आ जाए। और हुआ भी यही, ये दोनों अब भोजन से निवृत्त हुए तो काफी शांत थे, यानी जब वे भोजन कर चुके तो वे शांत दिख रहे थे। उन्होंने महात्मा जी के चरणों में विनय किया, महाराज यह भूमि तो कुछ बोलेगी नहीं, इसलिए आप ही हमारा निर्णय कर दीजिए। आइए अब हम इसके प्रश्न उत्तर करते हैं। भोजन कहाँ से बनकर आया था? भोजन दोनों भाई अपने घर से बनवा कर लाए थे। महात्मा ने भोजन के कितने भाग किए? महात्मा ने भोजन के तीन भाग किए, एक स्वयं के लिए और दो शेष दोनों भाइयों के लिए। भोजन बनाने और खाने में कितना समय लग गया था? दो घंटे का समय लग गया था। भोजन करने के बाद महात्मा ने भाइयों से क्या निवेदन किया? भाइयों ने महात्मा से निवेदन किया कि महाराज यह भूमि तो कुछ बोलेगी नहीं, आप ही हमारा फैसला कर दीजिए। अब देखिए महात्मा जी क्या कह रहे हैं। महात्मा जी ने कहा, इस भूमि से पूछकर इसका निर्णय करते हैं। यह महात्मा जी ने कहा, इस हम इस भूमि से पूछकर इसका निर्णय करते हैं। यह कहकर उन्होंने अपना कान जो था वह भूमि के पास लगाया, मानो कुछ सुनने का प्रयत्न कर रहे हों। कुछ देर तक तो वे भूमि के साथ कान लगाए रहे, फिर सीधे बैठ गए और गंभीर वाणी में बोले, यह भूमि तो कुछ और ही कह रही है। दोनों भाई बोले, महाराज भूमि क्या कह रही है? महात्मा जी ने कहा, यह भूमि कहती है कि ये दोनों व्यर्थ ही मेरे ऊपर अधिकार जमाने पर झगड़ा कर रहे हैं, क्योंकि मैं इन दोनों में से किसी की नहीं हूँ। हाँ, ये दोनों अवश्य मेरे हैं। मैंने इनकी कई पीढ़ियों को पाला है और जाते हुए देखा है। क्या कहा महात्मा जी ने कि भूमि ये कह रही है मैं इन दोनों में से किसी की नहीं हूँ, लेकिन ये मेरे हैं, क्योंकि इनकी जो पीढ़ियां हैं, इनके दादा परदादा, इनके पिता, इन सभी को मैंने पाला था। मेरे द्वारा जो अन्न हुआ है उसी को खाकर वे बड़े हुए और वे सक्षम बने, परिश्रम किया उन्होंने और फिर वे मृत्यु को प्राप्त हुए। तो ये सभी मेरे हैं, मैं इनमें से किसी की नहीं हूँ। आइए अब हम इसके प्रश्न उत्तर करते हैं। महात्मा जी ने अपने कान कहाँ लगाए? महात्मा जी ने अपने कान पृथ्वी पर लगाए। गंभीर वाणी में कौन बोला? गंभीर वाणी में महात्मा जी बोले। भूमि ने महात्मा से क्या कहा? भूमि ने कहा कि मैं इन दोनों में से किसी की नहीं हूँ, ये दोनों अवश्य मेरे हैं। मैंने इनकी कई पीढ़ियों को पाला है और जाते हुए देखा है। भूमि का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? जमीन। आइए हम आगे चैप्टर रीड करते हैं। महात्मा जी की बात सुनकर दोनों भाई बड़े लज्जित हुए, उन्हें बहुत शर्म आई। महात्मा जी के चरणों में गिर गए, वे पैरों में गिर गए। महात्मा जी ने लोहा गर्म देखकर उन्होंने देखा कि अभी ये भावुक हो रहे हैं। यह देखकर उन्होंने चोट की और उन्हें समझाते हुए कहा, चोट की मतलब उन्हें समझाया, उन्हें ऐसी बात कही जो उन्हें अच्छे से समझ में आ जाए। उन्होंने क्या कहा? तनिक विचार करो कि जिस भूमि के लिए तुम लोग आपस में झगड़ा कर रहे हो, क्या वह आज तक किसी की बनी है जो तुम लोगों की बन जाएगी? मनुष्य मेरी मेरी कहकर व्यर्थ ही यत्न करता है, फालतू ही वह प्रयास करता है। यह नहीं सोचता है कि इनमें से कुछ भी मनुष्य का अपना नहीं है। बड़े बड़े छत्रपति राजा भी इन्हें अपना अपना कहकर चले गए, परंतु साथ क्या ले गए? कुछ भी नहीं। वे खाली हाथ इस संसार में आए थे और खाली हाथ इस संसार से चले गए। उन्होंने क्या समझाया महात्मा जी ने? महात्मा जी ने समझाया था कि हम मृत्यु के बाद कुछ भी नहीं ले जाते हैं, सब कुछ यहीं छोड़ जाते हैं, तो हम फिर आपस में झगड़ा क्यों करें?
महात्मा जी की बात सुनकर कौन लज्जित हुए? दोनों भाई। किसने लोहा गर्म देखकर चोट की? महात्मा जी ने। मनुष्य क्या नहीं सोचता? इस दुनिया में अपना कुछ भी नहीं है, वह कभी यह बात नहीं समझता। खाली हाथ संसार से कौन चले गए? बड़े बड़े राजा, छत्रपति राजा भी यहाँ से खाली हाथ चले गए। आइए आगे चैप्टर रीड करते हैं। तुम लोग भूमि के इस छोटे से टुकड़े के लिए झगड़ा करके अपने अनमोल जीवन को नष्ट करने पर क्यों तुल तुले हुए हो? यह भूमि न तुम्हारी है और न ही तुम्हारी बनेगी। क्या समझा है महात्मा जी ने कि तुम क्यों फालतू में झगड़ा कर रहे हो और अपने आप को नष्ट कर रहे हो, एक दूसरे को मारना चाहते हो? यह किसी की भी नहीं है। भूमि ही क्या, संसार में जितने भी पदार्थ है, धन, संपत्ति, मकान आदि जो भी कुछ संसार में है, इनमें से कुछ भी तुम्हारा नहीं है। तुम्हारी अपनी वस्तु तो केवल भजन, भक्ति और तुम्हारे अच्छे कर्म हैं जो लोक परलोक के संगी साथी हैं। क्या समझाया कि इस लोक में और उस दूसरे लोक में तुम्हारे साथ क्या जाएगा? तुम्हारे अच्छे कर्म। शेष सब कुछ तो यहीं रह जाता है। अतएव आपस में लड़ने झगड़ने और मनुष्य जन्म के मूल्यवान समय को व्यर्थ नष्ट करने की अपेक्षा जीवन को अच्छे कार्यों में, उन अच्छे कर्मों में और नाम सुमिरन में लगाओ ताकि तुम्हारा लोक परलोक संवर जाए। दोनों ने महात्मा जी के चरणों में गिरकर अपनी भूल के लिए क्षमा मांगी। उस दिन से सबके साथ प्रेम से व्यवहार करते हुए अपने समय को भजन भक्ति में लगाते हुए अपना जन्म सफल करने लगे। आइए अब हम प्रश्न उत्तर करते हैं। महात्मा जी के अनुसार जीवन कैसा है? महात्मा जी के अनुसार मानव जीवन अनमोल है, इसे व्यर्थ के कार्यों में नहीं गंवाना चाहिए। महात्मा जी ने मनुष्य की अपनी संपत्ति क्या है? मनुष्य की अपनी संपत्ति अच्छे कर्म तथा भगवान का भजन व भक्ति है। महात्मा जी के अनुसार लोक परलोक संवारने के लिए क्या आवश्यक है? लोक परलोक संवारने के लिए मनुष्य को अपना समय नाम सुमिरन तथा अच्छे कर्मों में लगाना चाहिए। गद्यांश से उस शब्द युग्म को चुनिए जो आपस में विलोम अर्थ देते हैं, लोक परलोक। बच्चों, मैं आशा करती हूँ यह चैप्टर आपको बहुत अच्छा लगा होगा। इस चैप्टर को रीड कीजिए और इसके प्रश्न उत्तर लर्न कीजिए।